बागवट रिशी ने एक पुस्तक लिखी है उसका नाम है अश्टांग हिर्देयम और एक पुस्तक लिखी है उसका नाम है अश्टांग संग्रहम इन दोनों पुस्तकों में उन्होंने साथ हजार नियम बताए है उन मेंसे चार बताता हूँ अच्छे लगें तो आज से ही पालन करो और दूसरों को भी बताओ ताकि कोई भी इन नियमों का पालन करे तो बीमार ही ना पड़े ये चारों नियम है वात पित और कफ को संतुलित रखने के लिए अब वात पित कफ तीनों एक साथ आपके संतुलित रहें तो उसके लिए पहला नियम है खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना ये पहला नियम आप बोलेंगे ये तो बड़ी मुश्किल बात है खाना खाते ही पानी पीते हैं हम तो सब के सब और बिना पानी पीए खाना ही नहीं खाते कई लोग तो खाने से ज़्यादा पानी पीते खाना कम खाते हैं पानी ज़्यादा पीते हैं ये खाना खाने के बाद पानी कभी भी नहीं पीना क्योंकि महर्शी बागवर्टे कहते हैं भोजन अंते विशमवारी मानि भोजन के अंत में पानी पियो तो जहर के पीने के जैसा है इसलिए वो कहते हैं कभी भी खाने के तुरन बाद पानी मत पियो अब आप मुझे पूछोगे क्यों नहीं पिये कारण बता दो कारण मैं बताना चाहता हूँ सरल भाशा में हम जब खाना खाते हैं न तो पेट में सारा खाना इकठा होता है पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जठर संस्कृत में हिंदी में जठर कहते अंग्रेजी में उसको epigastrium कहते है हिंदी में कुछ लोग उसको आमाशय भी कहते है ये जठर छोटा सा इस्थान है आपके पेट में नाभी है ना उसके left side में बाई तरफ छोटा सा इस्थान है सारा खाना आपका इसी इस्थान पर आता है जो भी आप खाते हो रोटी, चावल, डाल, सबजी, दूद, दही कुछ भी खाओ सब कुछ जठर में आता है अब जठर में जैसे ही खाना इकठा होता है तो उसमें आग जलती और उस आग को कहते हैं जठर अगनी मिला के बोल देते हैं जठर अगनी आप जैसे ही खाना खाते हो पेट में, जठर में अगनी जलती है वो अगनी खाने को पचाती है और अगनी खाने को ऐसे ही पचाती है जैसे रसोई घर की अगनी खाने को पकाती है आपके रसोई घर में आप अगनी जलाओ उसके उपर दूद रख दो दूद में थोड़ा चावल डाल दो अगनी जब तक जलती रहेगी खीर तब तक बनती रहेगी आप घर में अगनी जलाओ उसके उपर पानी रख दो उसमें डाल डाल दो दाल की पकने की क्रिया तब तक चलेगी जब तक अगनी जलेगी ऐसे ही पेट में होता है जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जलती है और जब तक अगनी जलती है तो खाने के पचने की क्रिया चलती है जैसे रसोई घर में खाना पकाते हैं वैसे ही पेट में भी खाना पकता है इसी को हम पचने की क्रिया कहते हैं अंग्रेजी में उसको डाइजेशन कह देते हैं तो आपने खाना खाया पेट में अगनी जल गई अब वो खाने को हजम करेगी पचाएगी अब मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो आप कि जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जल गई और वो खाने को पचा रही है तुरंत आपने गट-गट-गट-गट पानी पी लिया और खूब ठंडा पानी पी लिया बरफ मिलाया हुआ पानी पी लिया फ्रिज का पानी पी लिया क्या होने वाला है अगनी जलेगी की बुझेगी अगनी के ऊपर पानी डालो तो अगनी और पानी की दोस्ती नहीं है दुश्मनी है पानी अगनी को बुझा देता है तो आपने खाना खाया अगनी जली पीचे से गड़ गड़ पानी पी लिया अब अगनी शांत हो गई अब खाना पचेगा नई तो वो पेट में पड़ा-पड़ा सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सौ से जादा विश पैदा करेगा और वो सौ विश आपकी जिंदगी को नरक बना देंगे और जिंदगी भर आप दीमार पड़े रहें आपको मालूम है कई लोग कहते हैं मुझे पेट में बहुत गैस बनती है ये गैस उनी को बनती है जिनका खाना हजम नहीं होता कोई लोग कहते हैं कि मुझे पेट में जलन होती है ये जलन उनी को होती है जिनका खाना पचता नहीं कोई कहते हैं कि मेरे पेट में एकदम गुम हो जाता है फूल जाता है ये सब वो लक्षन है जब खाना पचता नहीं तो खाना पचेगा नहीं तो सड़ेगा सड़ेगा तो विश पैदा करेगा और वो विश आपको बीमार करेंगे इसलिए महर्शी बागवट्ट ने कहा खाना खाते ही पानी मत पियो समझ में आया फिर आप बोलोगे कितनी देर तक नहीं पिये कम से कम एक घंटे तक एक घंटे बाद पानी पियो आप बोलोगे जी एक घंटा क्यों यह जो अगनी जनने की क्रिया है यह लगबग एक घंटे तक ही चलती है पेट में उसके बाद अगनी अपने आप शांत हो जाती है उसके बाद पानी पियो तो खाना अगर दस बजे खाया तो ग्यारे बजे पानी पियो ग्यारे बजे खाया, तो बारे बजे पीओ, बारे बजे खाया, तो एक बजे पीओ, एक घंटे बाद पानी पीओ अब आपके मनने ये सवाल आ सकता है, कि खाना खाने के पहले पी लें क्या? हाँ पीलो, 40 मिनट पहले पेट भर के पानी पीलो दस बजे खाना खाना है, नौ बज के 20 मिनट पे खूब पानी पीलो, जितना पी सकते हो ग्यारे बजे खाना खाना है, दस बज के 20 मिनट पे पीलो, खूब पानी पीलो, 40 मिनट पहले आप और एक सवाल पूछ सकते हो कि अच्छा ठीक है खाने के बाद पानी तो नहीं पिएंगे कुछ और पी सकते हैं कि आप पानी को छोड़ कर तो उसके लिए बागवच्ची जी कहते हैं कि खाने के तुरंत बाद अगर पीना है तो दही की लस्टी पीओ मठा खाने के बाद अगर तुरंत पीना है तो फलों का रस पीओ गन्य का रस पीलो संत्रे का रस पीलो मुसम्नी का रस पीलो अनार का रस पीलो अब आप को गए ये सब महगी महगी चीज़ें बता रहे हैं गन्य का रस, संत्रे का रस, अनार का रस पैसे तो है नहीं तो सबसे सस्ता रस है नीबू का ही रस पीलो शिकंजी बना के पीलो वो तो सबसे सस्ता है तो खाना खाने के बाद या तो दही की लस्टी पीओ या रस पीओ और एक तीसरी चीज है दूद पी सकते तो खाने के तुरंद बाद पीना है तो दही की लसी या मठा खाने के तुरंद बाद पीना है तो कोई फल का रस खाने के तुरंद बाद पीना है तो दूद पानी एक घंटे बाद पियो और अगर एक बात ध्यान रखो तो अच्छा है कि सबेरे खाना खाते हैं नियम का पालन कर सकते हैं जिन्दगी में कभी भी 80 रोग उनको नहीं हो सकते वाज कि तकफ तीनों ही इस एक छोटे से नियम से संतुलित रहते हैं तो यह पहला नियम मैंने आप से कहा दूसरा नियम एक और है और वो नियम ये है कि पानी कभी भी पियो घूट घूट भरके पियो जैसे गरम चाय पीते हैं गरम कॉफी पीते हैं गरम दूद पीते हैं एक एक घूट भरके एक एक सिप करके ऐसे ही पानी पीने की आदट डालो ये मूँ में एक बार गिलास लगा लिया गटा गट उसको खाली कर दिया, ये तरीका गड़ बड़े एक गूट पानी, दो गूट पानी एक बार में उतना ही पीव आप बोलोगे ये क्या चक्कर है बात ऐसी है कि एक एक गूट पानी जब हम पीते हैं तो मूखी लार पानी के साथ मिलकर पेट में अंदर जाती है और ये जो मूखी लार होती है ये च्छारी होती है और पेट में हमेशा अमल बनता रहता है तो एक गूट पानी पिया, मूखी लार इसके साथ अंदर गई, दो गूट पिया और जादा गई, बार बार लार अंदर जाएगी, तो च्छार पदार्त पेट के अमल के साथ मिलेगा पेट में अमल बनता है मूँ में लार च्छारी होती है तो ये च्छार को अमल में मिला दिया जाए और ये अच्छे तरीके से मिलकर पेट में जाए तो कभी भी कोई व्यक्ति के पेट को अमलता नहीं होती एसिडिटी नहीं होती और पेट में अमलता नहीं होती तो रक्त में अमलता नहीं होती और जिनके रक्त में अमलता नहीं होती उनकी जिन्दगी में कभी भी वात पित कफ के असंतुलन की इस्थिती पैदा नहीं होती इसलिए पानी घूट घूट करके पीना मैं आपको एक छोटा सा मेरा observation बताता हूँ परिक्षा आप भारत देश में या दुनिया में कहीं भी जाओ मनश्य को छोड़ कर फशू पक्षियों को देखना शुरू करो वो पानी कैसे पीते हैं किसी चड़िया को पानी पीते हुए देखो किसी पक्षी को पानी पीते हुए देखो वो चोच के एक बून के बराबरी पानी उठाता है एक बार में एक बून पान दिलेगा फिर थोड़ी देर चोच चलाएगा फिर पिएगा फिर दूसरी बून लेगा फिर चोच चलाएगा फिर पिएगा फिर तीसरी बून, एक-एक बून पक्षी पानी पीता है, कुत्ते को पानी पीते हुए देखो, चाट-चाट के पानी पीता है, शेर को पानी पीते हुए देखो, चाट-चाट के पानी पीता है, जितने जानवर चाट कर पानी पीते हैं, जितने पक्षी एक-एक घूट पान पीते हैं किसी भी पक्षी और किसी भी जानवर को डाइबिटीस नहीं है किसी को अर्थराइटिस नहीं है, कोई पक्षी oberweight नहीं है कोई पशू ओवरवेट नहीं है, वो सब slim और trim हैं क्योंकि वो इतने होशे आ रहे हैं कि पानी चाट के पीते हैं या घूट घूट करके पीते हैं अब मुझे ये हरानी होती है कि ये पशू पक्षियों को कौन सिखाता है वो अपने जन्म से ये ज्ञान सीख के आते उनका कोई गुरू नहीं है उनका कोई विद्याले नहीं है उनके कोई प्रसिक्षन शिविर नहीं लगते फिर भी उनको इतनी अकल है कि पानी घूट घूट पीना और हम ये मनश जिनके इतने गुरू इतने विद्याले इतने कॉलेज सीखने वाले, सिखाने वाले और हम मूर्खों के मूर गटा गट गटा गट पानी पीते रहते हैं तो पानी पीने का तरीका बदल दो घूट घूट भरके पानी पीओ ये दूसरा नियम है तीसरा नियम है कि जिन्दगी में कितनी भी प्यास लगे ठंडा पानी कभी मत पीओ बरफ डाला हुआ पानी फ्रिज में रखा हुआ पानी वाटर कूलर का पानी जिसका तापमान बहुत कम है ये कभी मत पीना क्यों क्योंकि शरीर आपका गरम है और पानी ठंडा है अब होता क्या है वो मैं समझाता हूँ सरल भाशा में पेट तो गरम है अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया आपने तो अंदर जगडा होता है और जगडा क्या होता है या तो पानी पेट को ठंडा करेगा या पेट पानी को गरम करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया तो पेट के ठंडा होता ही हिरदय ठंडा होता है हिर्दय के ठंडा होते ही मस्तिस ठंडा होता है मस्तिस के ठंडा होते ही आदमी ठंडा होता है और आदमी ठंडा होते ही राम नाम सत्य होती है आपको मालूम है जब शरीर ठंडा पढ़ जाता है तो घर में भी नहीं रखते निकाल के बाहर सड़क पे रख देते जो भर आपने बनाया अपनी महनद से शरीर के ठंडा पढ़ते ही निकाल बाहर करते हैं उस घर में से और पिर छिलाने लगते हैं, लेके जाओ, जंदी लेके जाओ, इसको जला के आओ माने ठंडे शरीर की इज़त नहीं है तो ठंडा पानी क्यों पी रहे हो भाई बंद कर दो कोई जानवर ठंडा पानी नहीं पीता कोई पक्षी नहीं पीता तो आप ये ठंडा पानी पीना बंद करो सादा पानी पीना शुरू करो और गर्मी के दिनों में बहुत अगर आपको तकलीफ है तो मिट्टी के घड़े का पानी पी लेना, फ्रिज का और बरफ का नहीं पीना ये तीसरा नियम है और चौथा और आखरी नियम है कि आप सबेरे ही सबेरे जब सोकर उठते हो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आख खुल रही तो पहले दो-तीन गिलास पानी पीलो, उसके बाद आप टॉयलेट में जाओ, उठते ही पानी पीओगे तो दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आथ को साफ करता है और जैसे ही बड़ी आत की सफाई होगी पेट से दबाव पड़ेगा और आप संडाज घर में जाएंगे दो-तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता इसलिए सुबह सुबह उठते ही पेट साफ होना जरूरी है और उठते ही पानी पीओगे तो मूगी जो लार है वो पानी के साथ मिलकर अंदर जाएगी सुबह पेट में एसिड की मात्रा जादा होती है इसलिए लार का पेट में जाना बहुत जरूरी है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत जरूरी है ये चार नियम है आयरुवेद के पहला नियम खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना दूसरा नियम पानी को हमेशा घूट घूट भरके पीना तीसरा नियम कभी भी जिन्दगी में ठंडा पानी नहीं पीना और चौथा और आखरी नियम सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात-पित-कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात-पित-कफ संतुलित है उसके जीवन में बीमारी नहीं आती है और जो बीमार नहीं पढ़ते हैं वो स्वस्त और तंदृस्त और सुखी रहते हैं उनकी जिन्दगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा बचता है